तो दोस्तों, जब से रशिया के तरफ़ से Ukraine के ऊपर हमला किया गया है, तब से ही वेस्टर्न देशों के तरफ़ से रशिया के ऊपर भयंकर सैंक्शन लगाया गया। दोस्तों, इन सैंक्शनों के कारण जहां पे एक्सपर्टों का मानना था कि भारत और रशिया के बीच में हुए डिफेंस डीलों के ऊपर असर पड़ेगा और रशिया की तरफ़ से भारत को डिलीवर किए जाने वाले हथियार भी डिले होगा, तो वहीं पे सबसे ज़्यादा खतरा था S-400 डील को लेके। एक्सपर्टों का मानना था कि अगर भारत और रशिया के किसी एक हथियार के डील के ऊपर अगर असर पड़ेगा तो वो है S-400. पर दोस्तों, रशिया की तरफ़ से कई सारे मुद्दों को और सैंक्शन को बाईपास करते हुए अब भारत को दूसरे बैच के S-400 मिसाइलों के Delivery का तैयारी किया जा रहा है। पर बताया जा रहा है कि रशिया के और Ukraine के इस लड़ाई के कारण अब ये कम से कम तीन महीना और डिले होगा। वैसे तो रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा था कि भारत को S-400 के सेकंड बैच के Delivery नेक्स्ट महीना ही होना था, लेकिन अब ये करीब करीब और तीन महीने के बाद ही भारत को मिल सकेगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत ऑलरेडी रशिया से पहले बैच के S-400 मिसाइलों को हासिल कर चुका है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इस S-400 के बैच के साथ साथ भारत को simulator और training equipment में मिला है, जबकि इसके अलावा भारत अब तक रशिया से कुछ overhaul aircraft engine और स्पेयर पार्ट्स को भी हासिल किया है। हालांकि दोस्तों, हाल फिलहाल में ही कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया था कि रशिया के द्वारा सेकंड बैच के S-400 missile defence सिस्टमों के Delivery शुरू कर दिया गया है, पर defence sources की तरफ से इन दावों को खारिज करते हुए अब बताया जा रहा है कि ये फिलहाल कुछ महीने डिले होने के बाद ही भारत को मिलेगा। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि इस बार रशिया की तरफ से S-400 मिसाइलों को भारत के किसी एक पोर्ट में डिलीवर किया जाएगा, जो कि दो अलग अलग जहाजों में भारत में पहुंचेगा, जिनमें से एक जहाज में तो मिसाइलों के रेगुलर हार्डवेयर रहेगा, जबकि दूसरे जहाज में मिसाइल के एक्चुअल इंटरसेप्टर्स रहेगा। और उन्हीं मीडिया रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि अब तक ऐसा कोई भी जहाज भारत में नहीं पहुंचा, इवन मिसाइल सिस्टम के मतलब सेकंड बैच के S-400 के कोई पार्ट्स भी भारत में अब तक नहीं पहुंचा है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि भारत को जो पहले squadron के S-400 missile defence सिस्टमों का Delivery किया गया है, वो असल में भारत के जो पश्चिमी क्षेत्र है वहां पे डिप्लॉयड होगा, मतलब पाकिस्तान के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय होगा। जबकि जो दूसरा squadron भारत को मिलने वाला है, इसे भारत द्वारा अपनी ईस्टर्न सेक्टर मतलब पूर्व सेक्टर में चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक डिप्लॉय किया जाएगा। दोस्तों, भारत और रशिया के बीच में S-400 के डील को अगर देखा जाए तो यह असल में साल 2018 में प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के भारत दौरे के दरमियान हुआ था, पर इसमें कई तरीके के अड़चने आए और अड़चन का मेन कारण था अमेरिका। अमेरिका के द्वारा रशिया के ऊपर काटसा के तहत सैंक्शन लगाया गया है, जिस वजह से भारत और रशिया के बीच में पेमेंट को लेकर कुछ इशू भी आया था। पेमेंट के डिले के कारण ऑलरेडी पहले मिसाइल defence system के Delivery में थोड़ा डिले हुआ और पिछले साल ही मतलब साल 2021 के नवंबर महीने में ही भारत को अपना पहला S-400 की Delivery मिला, जिसे लेके यह भी खबर है कि अप्रैल महीने के अंदर ही इसे संपूर्ण रूप से सक्रिय भी करना है। दोस्तों, हर एक S-400 system जिसे कि बैटरीज भी कहा जाता है, वो असल में long range radar, target acquisition radar, command post vehicle, दो बटालियन लॉन्चर्स के साथ होता है। हर एक बटालियन में आठ इंडिविजुअल लॉन्चर होता है और हर एक लॉन्चर में चार ट्यूब्स होता है। दोस्तों, हर एक ट्यूब में एक एक मिसाइल रहता है और टोटल अगर S-400 को देखा जाए तो इसमें कई तरीके के मिसाइल है जो कि शॉर्ट रेंज से लेके लॉन्ग रेंज मतलब 400 किलोमीटर तक टारगेट को निशाना बना सकता है। जबकि S-400 के जो ट्रैकिंग राडार है वो 600 किलोमीटर दूर से ऑब्जेक्टों को ट्रैक कर सकते हैं और इसका जो मिसाइल का रेंज है वो अधिकतम 400 किलोमीटर तक है। इवन दोस्तों S-400 को लेके भारतीय वायुसेना के कम से कम 100 अधिकारियों को रशिया में ट्रेन भी किया गया है। इवन दोस्तों इस डील को रोकने के लिए अमेरिका की तरफ़ से भरपूर प्रयास किया गया और अमेरिका के द्वारा सैंक्शन का धमकी भी दिया गया था। पर भारत की तरफ़ से यह साफ़ कर दिया गया था कि भारत अपने हित में जो आवश्यक है वो करेगा और किसी के भी दबाव में नहीं आएगा और भारत के द्वारा ये साबित भी किया गया कि भारत किसी के दबाव में नहीं है और अमेरिका के लाख कहने के बावजूद भी भारत की तरफ़ से S-400 को खरीदा गया। और दोस्तों, अब Ukraine के लड़ाई के बाद भारत के ऊपर और अधिक दबाव आया था, लेकिन भारत की तरफ़ से यह भी साफ़ कर दिया गया है कि भारत अपने डिसीज़न से पीछे नहीं हटेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।